आदाब दोस्तों, मैं हूं Shahzad Alam Barni, आप देख रहे हैं The Barni Show। आज हम अपने शो में जो मुद्दा लेकर के आए वो मुद्दा उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के घंटाघर पर सीएए और एनआरसी को लेकर के जो प्रोटेस्ट चल रहा है उसमें इलाहाबाद हाई कोर्ट का एक बड़ा फैसला है। दरअसल पिछले एक हफ्ते से लखनऊ में महिलाएं घंटाघर पर बैठी हुई हैं और उनकी मांग है कि सरकार सीएए को वापस ले और देश में एनआरसी लागू नहीं होना चाहिए। नो सीएए नो एनआरसी, यही हर बैनर पर आपको दिखाई देगा इस पूरे प्रोटेस्ट में। महिलाओं की एक बड़ी तादाद पिछले एक हफ्ते से बैठी हुई है घंटाघर में, लेकिन अब सवाल ये बनता है कि इसको लेकर के इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच में एक बाकायदा जनहित याचिका दायर की गई, जिसे हम आमतौर पर पीआईएल कहते हैं। एक जनहित याचिका डाली गई जिसमें यह मांग की गई कि घंटाघर पर जो प्रदर्शन हो रहा है उसको रोका जाए, उसको बंद किया जाए, क्योंकि उससे डिस्टरबेंस हो रहा है। लोगों को लगता है डिस्टरबेंस हो रहा है, लेकिन उनको ये नहीं लगता है कि शायद उनको इन महिलाओं के साथ आकर के खड़ा होना चाहिए। बहरहाल प्रदर्शन के खिलाफ एक याचिका डाली गई कि हाई कोर्ट इसमें आदेश दे और प्रदर्शन को ख़त्म किया जाए। उस याचिका पर इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने फैसला सुनाते हुए याचिका को खारिज कर दिया। मतलब जो मांग की गई थी वो खारिज कर दी गई, यानी कि जो महिलाएं घंटा घर पर प्रदर्शन कर रही हैं उनके लिए एक बड़ी राहत की खबर है कि अब हाई कोर्ट का कोई ऑर्डर उनके खिलाफ नहीं है कि वो प्रदर्शन ना करें, और प्रदर्शन करना सभी का अधिकार है और ये अधिकार आपको भारत का संविधान देता है आर्टिकल 19 में, जिसमें आपको आज़ादी दी गई है कि आप अपने भावों को दूसरों के सामने रख सकें। आज के प्रोग्राम में इतना ही। आप हाई कोर्ट के इस फैसले को किस तरह से देखते हैं, अपनी राय में ज़रूर बताइए। वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है, उस कमेंट बॉक्स में जाएं, जाकर के अपनी राय में ज़रूर बताएं। आज के प्रोग्राम में इतना ही। हमारी आपसे दरख्वास्त है कि इस प्रोग्राम को शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और आप हमें सोशल मीडिया पर यानी कि इंस्टा, Twitter और Facebook पर फॉलो करने के लिए वीडियो के नीचे जो लिंक्स दिए हुए हैं उन लिंक्स पर जाकर के आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।